Good morning students, myself Jyoti Deval, Assistant Professor Political Science, SPC Government College Ajmer. पिछला जो लेक्चर हुआ था उसमें हम टेक्निक ऑफ डेटा कलेक्शन में हमने प्रश्नावली या क्वेश्चनेयर पर बात की थी। आज हम आंकड़े संकलन की एक और तकनीक अनुसूची या Schedule पर बात करेंगे। तो अनुसूची जो है वो क्या होती है? तो अनुसूची जो है वो अनेक प्रश्नों की एक ऐसी लिखित सूची होती है जिसमें जो रिसर्चर है वो उत्तरदाता के पास स्वयं जाता है और विभिन्न प्रश्नों को पूछकर स्वयं ही उनके उत्तरों का जो है वो उसको लिखता है। यानी वो खुद डायरेक्ट उनके पास जाता है और उनसे क्वेश्चंस पूछ के और उसके आंसर जो है वो खुद लिखता है। तो इसका मतलब ये है कि अनुसूची में उत्तरदाता के पास कभी भी जो अनुसूची है वो कभी भी डाक द्वारा प्रेषित नहीं की जाती, बल्कि ये जो इंटरव्यू है उसी का एक सरल माध्यम है। प्राथमिक सामग्री को संकलन करने के लिए अनुसूची एक ऐसी प्राविधि है जिसमें अवलोकन, साक्षात्कार और प्रश्नावली की विशेषताओं का जो है समन्वय होता है। इसके अंतर्गत क्या होता है कि अध्ययनकर्ता जो है वो प्रश्नों की एक निश्चित सूची तैयार करता है और उत्तरदाताओं से साक्षात्कार के रूप में विभिन्न जो इन्फॉर्मेशन है वो प्राप्त करता है और जो विभिन्न जो तथ्य जो है उनके अवलोकन करके दिए गए उत्तरों की सत्यता को जाँच करने की प्रयत्न करता है। इसलिए जो बहुत सारे विद्वान हैं वो अनुसूची को एक ऐसी टेक्निक के रूप में देखते हैं जिसका उद्देश्य इंटरव्यू Schedule जो है या साक्षात्कार अनुसूची भी कहा जाता है। अनुसूची जो है उसकी एक मौलिक मान्यता यह है कि किसी भी घटना पर नियंत्रण रखना अत्यधिक कठिन होने के कारण ये ज़रूरी है कि स्वयं जो रिसर्चर है और या जो भी साक्षात्कारता है करता है उसके व्यवहार पर नियंत्रण रखा जाए। अनुसूची के यदि हम अर्थ या परिभाषाओं को देखें तो बोगार्ट्स जो है उन्होंने कहा है अनुसूची तथ्य एकत्रित करने की एक औपचारिक विधि है। अनुसूची को सर्वेक्षणकर्ता स्वयं भरता है। पी वी यंग जो है उन्होंने कहा है अनुसूची एक मार्गदर्शक है, अन्वेषण के क्षेत्र को निश्चित करने का एक तरीका है, याद दिलाने का एक साधन है और लेखाबद्ध करने की विधि है। यानी अनुसूची जो है वो प्रश्नों का एक रिटन Schedule है, लिखित सूची है जो अध्ययनकर्ता द्वारा अध्ययन विषय को ध्यान में रखकर बनाई जाती है। इसमें जो रिसर्चर है वह स्वयं घर घर जाकर प्रश्नों के उत्तर अनुसूचियों द्वारा प्राप्त करता है। जो कार्लिंगर हैं उनके अनुसार अनुसूची एक ऐसा अनुसंधान यंत्र है जिसका उपयोग व्यक्तिगत साक्षात्कार या सर्वेक्षण में सूचना संग्रह के लिए किया जाता है। अगर हम अनुसूची की विशेषताएँ देखें तो हम अनुसूची की निम्नलिखित विशेषताएँ पाते हैं। सबसे पहला जो है वो है प्रश्नों का उचित क्रम यानी प्रॉपर सीक्वेंस ऑफ क्वेश्चंस। अच्छी अनुसूची में प्रश्नों का उचित क्रम होता है। प्रश्नों के क्रमबद्ध होने के साथ साथ होने के कारण उनमें आंतरिक संबद्धता पाई जाती है और इससे सूचना जो दाता है उससे समस्या से संबंधित विभिन्न पहलुओं के संबंध में व्यवस्थित रूप में जानकारी जो है वो प्राप्त की जा सकती है। सरल व स्पष्ट प्रश्न, इजी व क्लियर क्वेश्चन। एक अनु जो अच्छी अनुसूची होती है उसमें प्रश्न सरल और स्पष्ट होने चाहिए जिससे सूचना दाता जो है वो शीघ्र समझ ले। सीमित आकार, लिमिटेड साइज। प्रश्नों की संख्या समस्या की प्रकृति पर निर्भर करती है, फिर भी एक अच्छी अनुसूची का आकार जो है वो सीमित होना चाहिए। सही संचार, एक्यूरेट कम्युनिकेशन। अनुसूची में प्रश्नों की रचना इस प्रकार की होनी चाहिए कि सूचनादाता के मन में किसी प्रकार की गलत धारणा पैदा ना हो और वह सही अर्थों में प्रश्नों को समझकर उत्तर दे सके। सही प्रत्युत्तर, एक्यूरेट रेस्पॉन्स। अच्छी सूचना का निर्माण इस प्रकार से किया, इस प्रकार से किया जाए कि इसके माध्यम से आवश्यक, उपयोगी व यथार्थ आंकड़े जो हैं वो एकत्रित हो सके। क्रॉस क्वेश्चन का प्रयोग, यूज़ ऑफ क्रॉस क्वेश्चंस। इस एक अच्छी अनुसूची में क्या होता है, क्रश क्रॉस क्वेश्चंस होने चाहिए ताकि जो सूचनादाता द्वारा जो भी सूचना दी गई है उसकी जांच विभिन्न प्रश्नों के आधार पर की जा सके। तो अनुसूची की प्रकृति से स्पष्ट होता है कि अधिकांश जो सामाजिक घटनाएँ हैं अध्ययन, उसके अध्ययन करते समय अनुसूची की उपयोगिता प्रश्नावली से अधिक है, क्योंकि इसमें जो है डायरेक्ट उनसे कांटेक्ट होता है और जो रिसर्चर है वो आंसर जो है वो खुद भरता है। अब प्रश्न उठता है कि अनुसूची के उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्ट्स ऑफ Schedule. तो अनुसूची के जो है निम्न उद्देश्य हैं। प्रमाणिक अध्ययन, वैलिड स्टडी। प्रमाणिक उत्तर प्राप्त करने के लिए अनुसंधानकर्ता स्वयं व्यक्तिगत रूप से व्यक्तियों से संबंध स्थापित करता है और जो रिसर्चर है वो वही उत्तर प्राप्त करने करता है जो उसकी दृष्टि में उपयोगी व सार्थक है। अतः उत्तरदाताओं के जो आ, जो आ, उत्तर है उसके विभिन्न अर्थ लगाने का अवसर नहीं मिलता, इससे अध्ययन में प्रमाणिकता आ जाती है। अनुपयोगी संकलन से बचाव, गार्ड अगेंस्ट यूजलेस कलेक्शन। अनुसूची का उद्देश्य विषय से संबंधित प्रश्नों का क्रमबद्ध उत्तर प्राप्त करना होता है। अनुसूची अपनी स्मरण शक्ति पर आवश्यक रूप से भरोसा करने के जोखिम से अनुसंधानकर्ता को बचाती है। अनुसूची में कोई ऐसी गलती नहीं हो सकती क्योंकि प्रश्न लिखित व क्रमबद्ध है, तो इसके द्वारा केवल डेटा कलेक्शन जो है वो ही किया जा सकता है। संख्यात्मक संख्यात्मक आंकड़ों के संकलन में उपयोगी, useful in collecting numerical facts.
ये प्राविधि जो है वो संख्यात्मक साथ सूचना यानी जो न्यूमेरिकल जो फैक्ट्स हैं, जो इन्फॉर्मेशन है, जो डेटा है, उसको कलेक्शन करने में यूज़फुल है। विचारात्मक सूचनाओं या भावनात्मक जानकारी के लिए ये प्रविधि जो है वो उपयुक्त नहीं है। सही प्रत्युत्तर, एक्यूरेट रिस्पॉन्स। अनुसूची का उद्देश्य सही और शुद्ध उत्तर प्राप्त करना होता है और अनुसूची द्वारा सही उत्तर तभी प्राप्त होते हैं जब अनुसूची में सही संदेश वाहन का उद्देश्य निश्चित होता है। एक्यूरेट कम्युनिकेशन, अनुसूची का उद्देश्य यह है कि इसके द्वारा अनुसंधानकर्ता अपनी अध्ययन समस्या के संबंध में सही ढंग से संदेश वहन करता है। वह जो कुछ भी अनुसूची की सहायता से उत्तरदाता से कहता है उसमें शुद्धता इसीलिए होती है क्योंकि प्रश्न आदि की रचना से पहले से ही सरल ढंग से की जा चुकी होती है। आ, बात करते हैं अनुसूचियों के प्रकार की, टाइप्स ऑफ Schedule. तो सबसे पहले जो जो अनुसूची हैं वो मुख्यतः पांच प्रकार की, फाइव टाइप्स की होती हैं। सबसे पहली है अवलोकन अनुसूची, जिसे इंग्लिश में हम ऑब्जर्वेशन Schedule कहते हैं। जैसा कि नाम से स्पष्ट है, अनुसूची का यह वह प्रकार है जिसमें साक्षात्कार के लिए किन्हीं निश्चित प्रश्नों का समावेश नहीं होता। ऐसी अनुसूची का उद्देश्य विभिन्न शीर्षकों एवं अध्ययन विषय से संबंधित उन पक्षों को स्पष्ट करना होता है जिनके आधार पर अध्ययनकर्ता जो है वो उस घटनाओं का स्वयं अवलोकन करके प्रमुख तथ्यों को संकलित कर सकता है। इसे अवलोकन अनुसूची जो है वो की जाती है। इस जो अनुसूची है इसमें जो है एक तो अध्ययनकर्ता जो है विभिन्न तथ्यों के अध्ययन के लिए मार्गदर्शन दे सकती है, दूसरा इसकी सहायता से अध्ययनकर्ता अध्ययन विषय से दूर नहीं हट पाता। दूसरी जो है मूल्यांकन अनुसूची, रेटिंग Schedule. इस अनुसूची का उपयोग जो है वो सूचनादाताओं की मनोवृत्ति, अभिरुचि, राय और पसंद का मूल्यांकन करने के लिए की जाती है। विभिन्न सामाजिक घटनाओं व समस्याओं का मूल्यांकन करने और उनकी कंपैरेटिव स्टडी जो है उसके लिए ये जो मूल्यांकन अनुसूची जो है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसमें क्या होता है कि प्रश्नों के उत्तर का महत्व संख्या में निर्धारित कर लिया जाता है और विभिन्न उत्तरों के क्रमिक महत्व को समझते हुए एक विशेष उत्तर जो है वो उत्तरदाता देता है और इस प्रकार से रेटिंग Schedule जो है वो बनाई जाती है। नेक्स्ट है प्रलेख अनुसूची, डॉक्यूमेंट Schedule. प्रलेख अनुसूची जो है उसमें ऐसी सामग्री का आलेखन करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है जिसमें विभिन्न प्रकार के प्रलेखों, व्यक्तिगत जीवन, इतिहासों या अन्य प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है। इसका तात्पर्य है कि अनुसूची उत्तरदाताओं की सहायता से जो सेकेंडरी जो सामग्री है उसके स्रोतों को जानने का एक सरल माध्यम के रूप में कार्य करती है।
संस्था सर्वेक्षण अनुसूची, इंस्टीट्यूशन सर्वे Schedule, इस प्रकार की अनुसूची का प्रयोग किसी संस्था जैसे धर्म, परिवार, विवाह, शिक्षा आदि के विशिष्ट पहलू का अध्ययन करने के लिए किया जाता है। कोई संस्था अपनी प्रकृति से जितनी जटिल होती है उसके अनुसार उसकी अनुसूची का आकार भी अपेक्षाकृत बड़ा हो जाता है। इसका कारण यह है कि जटिल तथ्यों के अध्ययन के लिए निर्धारित प्रश्नों की संख्या अधिक होने के कारण उपयोगी सूचनाएँ जो हैं वो प्राप्त की जा सकती हैं। लास्ट जो है वो है साक्षात्कार अनुसूची, इंटरव्यू Schedule. यह अनुसूची किसी विशेष विषय पर कुछ व्यक्तियों के साक्षात्कार करने का महत्वपूर्ण माध्यम है। इसके अध्ययन, इसके अंतर्गत अध्ययन विषय के विभिन्न पक्षों से संबंधित प्रश्नों का इस प्रकार से समावेश किया जाता है जिससे अध्ययनकर्ता किसी व्यक्ति का व्यवस्थित रूप से साक्षात्कार कर सूचनाओं का संकलन जो है वो कर सकता है। ऐसी अनुसूची के द्वारा उत्तरदाता द्वारा दिए गए वर्णनात्मक उत्तरों का भी संक्षेप में आलेखन कर उनका सरलतापूर्वक वर्गीकरण और सारणीकरण जो है वो किया जा सकता है। तो इस प्रकार से पांच प्रकार की शेड्यूल्स होती हैं। अवलोकन अनुसूची जिसे हम ऑब्जर्वेशन Schedule कहते हैं, मूल्यांकन, रेटिंग Schedule, प्रलेख, डॉक्यूमेंट Schedule, संस्था सर्वेक्षण अनुसूची या इंस्टीट्यूशन सर्वे Schedule और साक्षात्कार या इंटरव्यू Schedule. कल हम देखेंगे कि अनुसूची जो है उसका प्रकार, उसका निर्माण जो है वो किस प्रकार से किया जाता है और प्रश्नावली और अनुसूची में क्या अंतर है। Thank you so much.